आज के क्लास में बच्चों हम समझेंगे ठ्रस्ट और प्रेशर का क्या कॉंसेप्ट है ये भी हमारे जो चैप्टर है ग्रेविटेशन चैप्टर नाइन उसका एक टॉपिक है ठ्रस्ट बेसिकली प्रकार की फोर्स है ठीक है माल लिजी आप एक आधम करदेश हैं को स Давай कि थीजह ठीक है कि आप इक बूढ़ पर ऐसे खड़ें हैं तो कई वार क्या होता है कि वह जो बॉढ़ है वह ठोड़ा सा वीक है तो यहां से वो कई बार आपको लगता है ख्रीजा वर्या पर या आप रेत में खड़े आई किवर टॉ आपके पॉरेत में दीरे-दीरे दसने लगते है उप आशा क्यों हो रहा है कि यहे रख हो धर्ती आपको नीशी खीच रही है, इस वेट के कारण इस जगह पे एक force एपलाई हो रही है, उसके कारण अगर ये weak board होगा तो crack हो जाएगा, रे तक soft है आप उसके पाउं तक जाएगे, तो force होती है, net force applied आने surface, जब एक surface पे आप force एपलाई करते हैं, net force, क्योंकि अगर 2-3 forces हैं अपने आपको counter balance भी करेंगी, ठीक है, तो ये इसकी direction अगर perpendicular है, जैसे यहाँ पे ये table है, आप इस पे खड़े हैं, ये table weak था, यहाँ पे crack हो रहा है, नहीं weak होगा तो आप खड़े रहें किसी दे, आपको की दिक्कत नहीं आएगी, आप sand पर खड हैं, जैसे मैं भी फर्स पर खड़ा हूँ, फर्स नीची जुक नहीं रहा, लेकिन force apply हो रही है उसके उपर, आप sand पर खड़े होंगे, तो आपके पाउँ थोड़ा सा धस जाएंगे, तो जो आप force apply करते हैं किसी चीज़ पर, और उसकी direction जो है, perpendicular है to the surface, उसे कहेंगे thrust, य अभी मैं आपको एक different example से समझाता हूँ, माल देजे एक table है ये, इसके उपर आपने एक box रखा हुआ है, इस box का weight है, माल देजे 10 kg, ये इसका weight नहीं है, weight हमेशे अबजूद नहीं करना चाहिए, इसका mass है, ये ही गरबर हो जाती ही न, हमारे पास, हम weight को इतना commonly use करते हैं, कि हम उसको mass से अलग करनी पाते हैं, लेकिन जब physics में बात करेंगे, तो mass और weight को लग देखने का, तो उसका weight कितना होगा, हमने formula सीखा था पिछले वीडियो में, mass into g, mass है 10 kg, g है 9.8, तो ये बजाएगा 98 newtons, इतनी force, इस box के कारण, इसके mass के कारण, इस table पर लग रही है, इसका mass है 10 kg, इसके कारण, इसका जो force जो है, जो इस table पर लग रही है, वो 98 newtons है, तो ये इसका thrust है, total force, total net force, clear हो गया, कि जब हम एक force apply करते हैं, perpendicular direction में, एक surface के उपर, तो जो net force होगी, वो उसकी thrust होगी, अब ही हम आते हैं, दूसरे concept के उपर, प्रेशर के उपर है, प्रेशर क्या होता है, thrust, divided by area, अब ही हम आ जाते हैं, इसी example पर, हम यह ऐसा assume करते हैं, कि यह box है, ऐसा, यह table पर ऐसे पढ़ा हुआ है, तो इसका एक side माली जे चोड़ा है, जैसे आम तो उपर देखा है, तो ट्रंक हो, एक side surface उसकी चोड़ी होती है, एक कम होती है, तो जो बड़ा side है, उसका माली जे area है, हम मान देते हैं, 400 square centimeter है, उसकी smaller size है, उसका area है, smaller size का area माली जे 100 square centimeter, तो अगर हम इसको ऐसे रखते हैं, इस broader side से ट्रंक के उपर, उसके table के उपर रखते हैं, तो यह कितनी pressure exert करेगा, यह exert करेगा, 98 इसकी thrust है, 98 को divide करना पड़ेगा, 400 square centimeter से, लेकिन हमें यह चाहिए, square meter में, तो इसको जब हम thousand से divide करेंगे, तो यह बन जाएगा, 0.04 square meter, तो 0.04 से इसको जब divide करेंगे, तो इस cancer बनेगा, 98,000 by 4, 16 चोके, नहीं, 4 है ना, 24, 4 चोके 16, चाहिए, इतनी, इतना यह जो है, pressure exert करेगा, इस table के उपर, क्यूंकि जब हमने, broader side से रखा, लेकिन अकर मालो ऐसे रखते हैं, इसको, छोटी side नीचे रखते हैं, ऐसे खड़ा कर देते हैं, तो अब इसका area हो गया, यह 100 यह हो जाएगा, 1000 से divide करेंगे, 0.01 square meter, उसी force को हम divide करेंगे, 98 को divide करेंगे, जब 0.01 से, तो 98 hundred newton, ज़्यादा pressure exert कर रहा है, हमने, जो box का area बढ़ा था, जब उस side से रखा, तो जो table के उपर pressure पढ़ रहा है, वो है 2450 newton, लेकिन जब हमने smaller side से रखा, तो pressure बढ़ गया, तो अब इससे एक बड़ी important चीज़ आपने समझनी है, जब हमारा thrust fixed है, जो force अपलाई कर रहे हैं, वो fixed है, तो area अगर बढ़ेगा, area increase होगा, तो pressure decrease हो जाएगा, और area कम होगा, decrease होगा, वह ही thrust है, तो pressure बढ़ जाएगा, अब इसका common example जो आपको, बुक में भी पढ़ने को मिलेगा, की, तील आप जानते हैं, ऊपर से चोड़ा होता है, यह area जादा है, नीचे से point knock होती है, जब आप थोड़ी से आप इसको hit करते हैं, दिवार में लगाने के लिए, यह किसी object में लगाने के लिए, तो जब दिवार आपने कील को, इसको hit किया, तो मालों आपने जो force लगाई, उसकी amount क्यूँ, कुछ भी हो सकता है वो, 1000 Newton हो सकता है, 500 Newton हो सकता है, 200 Newton हो सकता है, तो जब आप यहां से इसको hit कर रहे हैं, इसका area बहुत थोड़ा है, point का, तो pressure बहुत अधिक होगा, और यह जो है, कील दिवार में या उस object में खुब जाएगा, लेकिन अब उल्टा करिए, यहां से थोड़ा मारिए, और इसको दिवार पे रखिए, तो अभी pressure कम हो जाएगा, क्योंकि area बढ़ गया, area बढ़ने से pressure कम हो जाता है, ताकत हम उतनी लगा रहे हैं, force हम उतनी लगा रहे हैं, Q unit, तो अभी यह दिवार में या उस लकड़ी में आप डाल रहे हैं तो नहीं जाएगा, इसलिए कील खोदने के जब लगाती हैं, तो यह point, जो नुकीली side होती है, वहाँ से हम उसको लगाती हैं, नुकीली side में, जितनी भी force लगाएंगे, प्रेशर बढ़ता जाएगा, ऐसे चाकू होता है, अगर आपने देख है, तो एक side से बिल्कुल sharp होता है, एक side से थोड़ा सा मोटा होता है, इसको cutting side कहते हैं, यह अपनी handle से इसको जब दमाग डाला किजी चीज़ को काटने के लिए, क्योंकि यह जो side है, जो इसकी thin side है, वो बड़ी, उसको sharpन भी कर देते हैं, stone पे रगड के, बिल्कुल पतला कर देते हैं, पतला करने से जो भी हम force लगा रहे हैं, प्रेशर बढ़ जाता है, क्योंकि area कम है, इस side का area बहुत कम है, जो sharp side है, कुलहारी में देखिए, एक side sharp होती है, कुलहारी ऐसे, कुलहारी को मारा जोर से, कुछ आपने force लगाई, तो यहां पे जो pressure है, बहुत जादा हो जाएगा, क्यों, area बहुत कम है, जितना हम area कम करते जाएंगे, जैसे kale की noak है, यह यह knife का sharp edge है, यह कुलहारी का sharp edge है, तो वहां पे pressure जादा होगा, pressure जादा होगा, pressure जादा होगा, अगर ऐसे अपने box भी रखना किसी जगह पे, अगर आपको doubt है, कि नीचे वाला जो surface है, जिस पे हम box रखने वाले हैं, वो जादा strong नहीं है, तो आपको ऐसे रखना चाहिए, कि जादा area उसके contact में आए, in fact, sand वाला जो example दिया है, अगर आप sand बे सीधे खड़े होंगे, तो आपके सिर्फ पाउं sand से touch कर रहे हैं, पाउं का area कम है, जादा thrust लगेगी, आप sand के अंदर जादा धबेगे, लेकिन आप sand के उपर लेट जाएए, आप sand पे लेटेंगे, तो आपका पूरा शरीर sand के साथ चिपका होगा, area बढ़ गया, thrust तो वही आपके weight के कारण, मालिज आपका weight है 50 kg, तो 50 x 9.8 इतनी आपकी thrust है, चाहिए आप आउं के बल खड़े हों, तो तो आप शरीर के बल लेटेंगे, तो आप sand में नहीं दसेंगे, क्योंकि अब जो pressure लग रहा है sand के पर वो कम हो गया, क्यों कम हुआ, क्योंकि आपका शरीर sand के साथ चिपका हुआ है, और आपके शरीर का area जादा है, thrust चेंज नहीं हो रही, pressure कम हो जाएगा, तो ये question आपको आ सकता है, कि आप अगर सीर बीच में खड़े हैं, खासकर जब पानी की लहरों के पास खड़े हैं, जहां पानी बैता रहता है, तो वहाँ पर जब आप पाउं के बल खड़े हैं, तो आप जादा sand में दसते हैं, लेकिन आप शरीर का बल लेटें, तो आप कम दसते हैं, पाउं के बल तो जादा कम एरिया होने से जादा प्रेशर पड़ता है सेंड के उपर आप सेंड में दस जाते हैं लेकिन जब आप शरीर के बल लेटते हैं तो आपके शरीर का एरिया पाओं के एरिया से जादा होता है तो प्रेशर कम हो जाता है एरिया बढ़ेगा प्रेशर कम होगा प्र प्रेशर में दबाओ, कम दबाओ पड़ेगा और आप उसमें कम दसेंगे, समझा आगे आपको अंतर? तो इस चैप्टर के इस टॉपिक को भी ही विराम देते हैं, इसका जो नेक्स टॉपिक है, प्रेशर दूटू लीक्वर्स या फ्लूट्स जो कहते हैं, वो हम अगले भी आएगा, पर मेरे इस वीडियो को लाइक करो और अपने श्रस के साच शेर भी करो, थैंक यू.